एकदम से मैं आपके लिए अच्छा सोच रही हूँ, एकदम से बुरा सोचने लगती हूँ, एकदम से मैं मेहनत कर रही हूँ, एकदम से छोड़ देती हूँ, मैं गिर जाती हूँ, है ना? तो ये सारी चीज़ों का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा विश्वास ना करें और अगर आप सही में कोई मुसीबत में हैं तो Astrologer के पास जाएँ। और सेकेंड डे की ये घटना है कि मॉर्निंग में उनके हस्बैंड का हार्ट अटैक हो गया और वो
Hello everyone, welcome to our podcast. आज का सेशन उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो astrology में बिलीव करते हैं, जो astrology को बारीकी से जानना चाहते हैं। आज हमारे साथ हैं a successful astrologer doctor Madhu Priya. Welcome to our podcast ma'am.
Thank you.
Ma'am, सबसे पहला मेरा क्वेश्चन ये है, अब इसको मैं मिथ बोलूं या मिसकंसेप्शन बोलूं कि हर कम्युनिटी की अगर हम बात करें, हर इंसान को एक डर रहता नज़र का कि मैं अपनी खुशी भी अपनी शेयर नहीं कर सकता लोगों के साथ कि मुझे नज़र ना लग जाए। तो मेरा मुझे ये जानना है कि नज़र रियली एग्जिस्ट करती है?
बिल्कुल करती है। देखिए astrology में अगर हम जाएँगे तो कुछ ग्रह होते हैं, कुछ योग होते हैं उनमें। जिनका जन्म ग्रहण योग में होता है, जिनका जन्म विष योग में होता है, ऐसे astrology में बहुत सारे योग होते हैं, ठीक है? ग्रहों के हिसाब से बनते हैं जो बचपन में ही पता चल जाता है। कभी-कभी चंद्रमा छठे स्थान में होता है कुंडली में, तो ऐसे बच्चों को आप देखेंगे कि चंद्रमा पहनाया जाता है नज़र के कारण भी और उनके स्वास्थ्य के कारण भी। तो नज़र तो लगती ही लगती है, चाहे वो छोटे हों चाहे बड़े हों।
तो मैम, नज़र लगना या लग जाना कैसे पता, कैसे आइडेंटिफाई हम कर सकते हैं कि नज़र लगी हुई है?
देखिए, जब भी आपको ऐसा लगता है कि कभी-कभी आप बहुत डाउन फील कर रहे होते हैं, बहुत नेगेटिव फील कर रहे होते हैं, हर माहौल में आपको लगता है कि मुझे कोई समझ नहीं रहा होता है, आप ज़रूरत से ज़्यादा सोने लगते हैं, ठीक है, आपको भूख नहीं लगती या आपको हर समय ऐसा लगता है कि मुझे अ, कुछ डिप्रेशन हो रहा है, सुसाइडियल अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। बहुत जगह आप देखेंगे कि कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, उनके पास पैसे हैं, हर कुछ है, फाइनेंस अच्छा है, जॉब अच्छी चल रही है, पर अपने आप में ही अकेला रहना चाहता है, ठीक है। तो इस तरह के जो अ, घर में कभी भी आप किसी के साथ भी मेंबर के साथ देखें तो कहीं नहीं तो कहीं ये नज़र का प्रॉब्लम होता है। अचानक कोई इशू नहीं था और हेल्थ प्रॉब्लम आ गई, ठीक है, बड़ी हेल्थ प्रॉब्लम आ गई, बच्चा बिल्कुल अच्छे से पढ़ रहा था, डिप्रेशन में चला गया।
Okay,
तो बहुत सारे, और आजकल तो डिप्रेशन के केसेस ही बहुत हैं। तो ये नज़र की ही बात होती है क्योंकि आजकल हम मानना छोड़ दिए हैं।
right,
जी।
yes yes right. So ma'am, कैसे एग्जैक्ट कैसे पता चल लगा सकते हैं, लाइक कोई होम रेमेडीज़ करके, लाइक अगर uh, मैं रूरल एरियाज़ की बात करूँ या जहाँ से मेरा बचपन में वहाँ की बात करूँ, तो क्या करते हैं, मिर्ची जलाते हैं या कुछ कई सारी चीज़ें वो करते हैं तो कि हाँ इसको नज़र लगी हुई है।
हम्म, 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 हम्म। जी।
तो एग्जैक्टली वो कॉन्सेप्ट मुझे क्लियर नहीं है, आप प्लीज़ आप क्लियर करेंगे?
देखिए, नज़र जब भी लगती है तो हमें क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो एक मिर्ची वाली है जो सभी जानते हैं कि सात मिर्ची लीजिए और उसे बॉडी से सात बार घुमाइए और उसे जला दीजिए। अगर जलाने के बाद धुआँ होता है और आपको छींकें आती हैं तो नज़र नहीं लगी हुई है, लेकिन अगर छींक नहीं आती है, कुछ जलन नहीं महसूस होता आंखों में, तो नज़र लगी हुई है। क्योंकि मिर्ची आप एक छौंक भी देते हैं तो कितनी जलन होती है आंखों में।
दूसरा रेमेडी है कि आप कोई भी ऐसे चीज़ें जैसे हनुमान चालीसा होते हैं या फिर दुर्गा सप्तशती है, उस बच्चे के पास ले जाइए। अगर ले जाने से वो बहुत ज़ोर से रोना स्टार्ट करता है, या इंसान जो बड़े हैं आप ले जाओगे तो बोलेंगे हटाओ फेंको, मतलब आप नेगेटिव उनकी तरफ से देखेंगे कि उसके प्रति आस्था ही नहीं दिख रहा है जो रोज़ पूजा करता था, ठीक है। तो यहाँ भी नज़र का प्रॉब्लम होता है क्योंकि ये जो नेगेटिव एनर्जी होती है वो अच्छी चीज़ों को दूर करती हैं। तीसरा बहुत अच्छा रेमेडी है जो मैंने बहुत बार अपने क्लाइंट्स को बताया है और बहुत सही है और बहुत पुरानी रेमेडी है फिटकिरी। फिटकिरी को शरीर से सात बार घुमाकर क्लॉकवाइज घुमाना है और उसे तवे पे जलाएं। जलाने के बाद बहुत बार ऐसा भी होता है कि आपको फील होने लगता है कि किसी लेडी का चेहरा या किसी जेंट्स का चेहरा या कोई ऐसे इंसान का चेहरा जो आपको लगेगा कि हाँ इसे तो मैं जानता हूँ या कभी देखा था, ऐसा भी फील होता है, वो भी पता लग जाता है।
सो, इस चीज़ से तो हम एग्जैक्ट पता लगा सकते हैं कि किस पर्सन की नज़र लगी हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल पता लगा सकते हैं।
ओके।
और इसके लिए बहुत अच्छी चीज़ें होती हैं और ख़ास करके नज़र कब लगता है बहुत ज़्यादा ये भी मैं आपको बताती हूँ। अमावस्या होता है जब भी, ठीक है, या फिर कोई ग्रहण लगा होता है, सूर्य ग्रहण है। पहले भी कहावत है कि भाई ग्रहण लग रहा है आज बाहर मत जाना, क्योंकि ग्रहण में ऐसे टाइम में इस तरह की एनर्जी बहुत जल्दी इफेक्ट करती है आपको।
okay.
कभी हम चौराहे पे चलते हैं, कुछ लांग जाते हैं, है ना, किसी का नज़र उतारा हुआ किसी ने फेंका और आप लांग के घर चले गए।
राइट, लाइक लेमन वगैरह के ऊपर, मिर्ची के।
बिल्कुल, बिल्कुल लेमन लेमन होते हैं, मिर्ची होते हैं और भी बहुत सारे टोटका, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, है ना।
हाँ।
आप मान लो उसे लांग कर घर चले गए और फिर आप जाकर बिल्कुल लगेगा कि अगर वो हेल्थ इशू से किया गया है तो आप पे हेल्थ प्रॉब्लम आ जाती है, फिनेंस इशू से किया गया है तो आप पे फिनेंस का बर्डन आ जाता है। तो इस तरीके से हर तरह की चीज़ें हैं।
तो अगर रोड पे ऐसा कुछ मिलता है, लेमन, मिर्ची या कुछ, तो साइड से निकल जाना चाहिए।
हम्म, हम्म। बिल्कुल साइड से निकलना चाहिए और गलती से आपने उसके ऊपर से लांग भी लिया तो घर जाके आपको नहा लेना चाहिए। और कोई भी ऐसे मंत्र जो भी आप जाप करते हैं या फिर सप्तशती में कीलक है, अर्गला है, इनका पाठ कर लेना चाहिए।
ओके, तो बच सकते हैं हम उस चीज़ से।
जी जी बिल्कुल बच सकते हैं।
लेकिन ऐसा लोग करते क्यों हैं?
देखिए ऐसा करते हैं कि कभी-कभी क्या होता है कि हमारे अंदर बहुत नेगेटिविटी है या नेगेटिव एनर्जी है, लोगों को पता होता है, जिनके साथ होता है उन्हें इसमें आस्था होती है, ठीक है।
Okay.
तो मान लो कि मेरे एक क्लाइंट था, उनके साथ ऐसे ही था, बेटी के अंदर कुछ नेगेटिव एनर्जी आ गई थी, वो अचानक से मेरे ऑफिस में आ गए।
Negative energy, like please correct me, जो भूत प्रेत वाली चीज़ है, right?
देखिए नेगेटिव एनर्जी बहुत तरह की होती है, नज़र भी होते हैं, स्पिरिट्स भी होते हैं, है क्या सभी कोई मानते हैं कि स्पिरिट्स भी होते हैं और नज़र भी होती है।
Okay. Okay.
तो नेगेटिव एनर्जी सभी कुछ को हम कहते हैं।
Okay.
एक्चुअली जो स्पिरिट भी है वो एक एनर्जी है, या हमारे अंदर जो हमारी आत्मा है, सोल है, वो भी एक एनर्जी है।
Energy, right.
अभी ये एनर्जी हमारे बॉडी के अंदर है, बट एनर्जी ही है। जब हमारा बॉडी निकल जाता है तो भी हमारा सोल तो रहता ही है। ये तो गीता भी मानता है और हम सनातनी तो मानते ही मानते हैं, है ना।
Right right right.
तो ये सिर्फ एनर्जी है और यूनिवर्स में एनर्जी ही होती है। अगर मैं astrology की बात करूँ तो astrology ये नहीं प्रेडिक्ट करता कि आपका फ्यूचर क्या है, astrology एनर्जी को प्रेडिक्ट करता है कि आपके अंदर कितना एनर्जी है और कितना कम एनर्जी है, और उससे आपका जीवन पे क्या असर पड़ेगा।
ओके।
जी हाँ, तो ये हर तरह की एनर्जीज़ होते हैं और वो क्लाइंट की बात मैं बता रही थी, वो आए और उनके अंदर बहुत नेगेटिव एनर्जी थी और जब उनके फादर आए तो वो कुछ बोल भी नहीं रही थी और जैसे उनके फादर गए तो इन्हें भी पता होता है कि कहाँ पर हमें बैठना है, कहाँ नहीं बैठना है। और आप अगर कोई अच्छे हॉली प्लेस में जाते हैं तो वो एनर्जी कॉन्फ्लिक्ट करने लगती है, आपके अंदर लड़ाई करने लगती है, निकलना चाहती है, क्योंकि वो एनर्जी उसे पसंद नहीं होती।
राइट
ठीक है, उसे अंधेरा पसंद होता है।
राइट राइट।
जब भी किसी इंसान को नज़र लगता है या कोई इस तरह की बुरी चीज़ें आती हैं तो आप देखोगे वो अकेला रहना चाहता है, अंधेरे में रहना चाहता है, लाइट से एलर्जी होती है उन्हें, है ना, सबके साथ नहीं रहना चाहता, सोशली नहीं इन्वॉल्व होना चाहता। तो ये सारी चीज़ें होती हैं।
कुछ ऐसा भी होता, I don't know कि आपसे रिलेट करती है चीज़ें या नहीं, कि अ, लोग बोलते हैं कि उसके अंदर किसी दूसरे की आत्मा आ गई है, कोई भूत प्रेत आ गए हैं, दो चार लोग अंदर बात करते हैं, बच्चे के अंदर भी आ सकते हैं, एक लड़की के लड़ किसी के अंदर भी आ सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हाँ, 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 हाँ। जी, जी, जी। मैं आपको एक लाइव केस बताऊंगी। आपने एक बार मुझसे क्वेश्चन भी किया था कि क्या आप कौन सा चीज़ है जो बताना चाहेंगे अपने प्रिडिक्ट अपने करियर के बीच में कुछ ऐसा केस आया। तो ये केस ऐसा था कि एक दिन एक कपल मेरे पास आए और उनके साथ एक बच्चा था और वो बच्चा जो है स्पीड से बात करता था। तो वो जो कपल आए उन्होंने मुझे बताया कि हमारे घर में जब भी हम उसे डांटते हैं तो किचन से कुछ सामानें गिरने लगती हैं, ठीक है, अगर सोफ़ा पे बैठे हैं तो सोफ़ा के कवर्स जो हैं वो नीचे गिर जाते हैं, ठीक है, बेडरूम से पिलोज नीचे गिर जाते हैं, मतलब वो दिखता है कि वो हम उसे डांट नहीं सकते, ठीक है। और कुछ दिनों के बाद वो बच्चा हर समय किसी से बात करता रहता था और वो चेयर हिलता रहता था। तो ये सारे लाइव हैं, उन्होंने मुझे वीडियोस दिखाए थे। तो क्या है बताओ, ये ये स्पिरिट भी हो सकती है, एनर्जी भी हो सकती है, तो मैं इसे एनर्जी फॉर्म ही मानती हूँ।
मैम ऐसा भी होता कि बहुत बार ऐसा होता कि कोई लोग चाहते हैं कि यार इसका बिजनेस ना चले या इसकी हेल्थ पे कोई इशू, मतलब कोई बीमारी हो जाए इसको, तो कुछ करा देना होता कि करा दिया इसके ऊपर कुछ, तो इज इट पॉसिबल ऐसा भी होता है कि कुछ कराने से सामने वाले का बिजनेस बर्बाद हो जाए या वो लोग बर्बाद हो जाएं?
हम्म, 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 हम्म। देखिए, ऐसा होता ज़रूर है, लेकिन मैं ऐसा मानती हूँ कि ये सब नज़र और अगर हमारी बुरी सोच है किसी के प्रति, है ना, नेगेटिव थिंकिंग है किसी के प्रति, तो ऐसा हो सकता है, क्योंकि हमारी सोच ही हमारी ताकत होती है। अगर हम ये सोचते हैं कि कल से उठ के हमने ये करना है और रेगुलर ये करना है तो हम बहुत सक्सेसफुल होंगे और हम हो जाते हैं।
हो जाते हैं, राइट।
लेकिन अगर हम कल से सोच के ये सोचेंगे कि मुझे इस बंदे को बर्बाद ही करना है, है ना, उसके प्रति हम नेगेटिव थिंकिंग लेकर आएंगे और ऐसी स्टोरीज क्रिएट करेंगे अपने दिमाग में कि नहीं ये ऐसे फेल हो रहा है, हर कुछ में फेल हो रहा है, और वो चीज़ें होने लगती हैं, क्योंकि ये सारी अगेन एनर्जीज होती हैं जो हमारे अंदर भर भर के होती हैं। लेकिन अगर हम नेगेटिव एनर्जी का प्रयोग किसी के लिए करेंगे तो वो नेगेटिव हो जाती है, बिल्कुल अपने ऊपर होती है।
अपने ऊपर भी तो हो सकता है ना।
तभी तो आप देखोगे कि जितने भी अच्छे राइटर होते हैं या हमें हमेशा कहा गया है कि पॉजिटिव सोचिए आप।
राइट, राइट,
इसमें एक एग्जांपल मैं बताऊंगी, बहुत अभी रिसेंट है, मेरे पास दो मुस्लिम क्लाइंट्स आए थे और जो astrology में बिलीव नहीं करते, बट ऐसे सिचुएशन में थे कि उन्हें भी ये जानना था कि क्या ऐसा नज़र से हो सकता है जो उनके साथ हुआ था।
okay, hmm okay,
तो हुआ उनके साथ ये था कि एक महीने पहले उनके कोई कुलीग आए थे घर पे, उनके हस्बैंड के फैमिली फ्रेंड थे और उन्होंने कहा कि आपकी तो एक ही बेटी है और दोनों मिल के इसको आप पाल रहे हो तो बहुत अच्छा रिजल्ट कर रही है और आपने नया घर भी ले लिया, आप सिर्फ चेंज जो है आपके हस्बैंड को ही करना है, ठीक है।
okay,
ऐसे मजाक में उन्होंने बात की और सेकेंड डे की ये घटना है कि मॉर्निंग में उनके हस्बैंड का हार्ट अटैक हो गया और वो नहीं रहे।
okay, oh,
अब उस फैमिली में उनकी वाइफ को तो सीधा यही लग रहा है ना कि उन्होंने कहा और ऐसा हो गया, कल की बात थी और कोई प्रॉब्लम ही नहीं था।
right, right, right,
तो ये कहीं नहीं तो कहीं इतनी ज़्यादा उनके अंदर एनर्जीज थे कि वो काम कर गए। शायद मैं ये नहीं कहूँगी कि उनकी इंटेंशन गलत थी। जब भी अगर आप प्राचीन काल में भी देखें तो ऋषि मुनि के अंदर इतनी एनर्जी होती थी कि वो आँख अगर कई सालों से तपस्या कर रहे हैं और खोलते थे तो सामने वाला भस्म हो जाता था, है ना।
भस्म हो जाता था, राइट।
तो ये कोई ये ये सारी चीज़ें मिथ्या तो नहीं है, है ना, सब रियल थी।
हम्म
और हमारे अंदर भी बहुत एनर्जी होती है, किसी किसी के अंदर बहुत एनर्जीज होती हैं, है ना। और अगर वो उस टाइम पे कुछ गलत कह देते हैं, जैसे सरस्वती का वास होता है हमारे 24 घंटे के अंदर एक बार तो जीवा पे जरूर, तो इसीलिए किसी के लिए गलत भी नहीं बोलना चाहिए।
अ, ऐसा बोला जाता है मैम जो ट्रांसजेंडर होते हैं कि अगर वो कुछ बोल देते हैं या कोई श्राप दे देते हैं तो वो होगा ही आपके साथ।
जी। हाँ। हाँ, क्योंकि देखिए उनकी ना अ, क्योंकि उनके अंदर ऐसा कुछ होता नहीं है कि उन्हें कुछ चाहिए होता है, तो उनका मन जो होता है ना बहुत क्लियर होता है, उनकी विज़न बहुत क्लियर होती है कि ये लाइफ को निकाल के फिर मुझे एक नई लाइफ में जाना है, क्योंकि वो एक तरह से शिव और पार्वती दोनों का मिक्सचर होते हैं, ठीक है।
राइट, ओके,
तो यहाँ पर हम मतलब उनका काफ़ी रिस्पेक्ट करते हैं और एस्ट्रोलॉजीज में तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं प्रिडिक्शंस के साथ साथ इसमें रेमेडीज़ हैं कि आप किन्नरों को कुछ करते हैं तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है।
हम्म हम्म, बहुत बेनिफिशियल होता है।
जी जी।
लाइक किस वे में उनकी हेल्प कर सकते हैं?
आप उनकी हेल्प कर सकते हैं, उन्हें कपड़े दे सकते हैं, खास करके जो किन्नर होते हैं वो बुध का स्वरूप होते हैं, मरकरी प्लैनेट को इंडिकेट करते हैं।
ओके,
तो किसी के भी हॉरोस्कोप में मरकरी अगर खराब है तो किन्नरों को चूड़ियाँ दें, कपड़े दें, है ना, उन्हें थोड़ा हेल्प कर दें, तो ये बहुत फायदेमंद होता है।
हम्म ओके। हालांकि उनकी दुआएं भी बहुत लगती हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। और उन्हें उनके लाइफ में है क्या, सजना संवरना और अ, मतलब जो भी आप करते हैं, है ना, तो आप उनको सजने से रिलेटेड चीजें दें तो वो आपको ज्यादा अच्छा इफेक्ट करती हैं।
हम्म ओके, यानी हम रैंडमली गिफ्ट कर सकते हैं किसी को
जी। जी हाँ, बिल्कुल गिफ्ट करना चाहिए और हरी हरे कलर के जो भी कपड़े होते हैं वो उनको जरूर दें।
हरे कलर के।
जी जी।
ओके, मॉनेटरी में हम कुछ दे सकते हैं लाइक कैश वगैरह या सब?
कैश दे सकते हैं, जहाँ भी देखिए कोई भी खुशी की बात होती है तो वो खुद ही आते हैं, तो आप अपने सामर्थ्य के हिसाब से उन्हें गिफ्ट कर सकते हैं।
राइट राइट,
बट अगर आप रेमेडियल बात मेरे से पूछें तो मरकरी के लिए, अगर आपका मरकरी आपके हॉरोस्कोप में अच्छा नहीं है, बुध खराब है, तो बुध जो होता है वो बिजनेस का भी लॉर्ड होता है, हमारे ब्रेन का लॉर्ड होता है।
हम्म ओके।
कोई बच्चे ऐसे होते हैं जो बहुत लेट से बोलना स्टार्ट करते हैं, है ना? तो इन सब चीज़ों के लिए अगर किन्नरों को थोड़ा हेल्प किया जाए तो वो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देता है।
तो मैम इसका सोल्यूशन क्या है? मान लो अगर कोई भी सामने वाला मेरा कोई फ्रेंड ही है, मेरा कोई भाई है, अगर वो मेरे बारे में गलत सोचता है कि इसका ये सब हो जाए या कुछ करवाता है, तो मेरे लिए क्या सोल्यूशन है, मैं क्या कर सकता
देखिए, जब भी आपको ऐसा फील होता है कि कोई इंसान आपसे थोड़ा जेलस रखता है या कुछ नेगेटिव सोच सकता है या कभी उसके साथ आपका कंपटीशन रहा है या फैमिली में कुछ इश्यूज रहे हैं, तो सबसे पहले तो ये है कि जब भी आप उनके साथ मिलते हैं तो हाथ थोड़ा दूर से रखें, मतलब नमस्कार करें, हाथ ना मिलाएं, ठीक है?
हूँ? ओके।
आई कांटेक्ट में बात ना करें और अपनी जो, जो हमारी सेंटर होती हैं, है ना, यहाँ पर आपको तिलक लगाना चाहिए, खास करके केसर का तिलक। अगर आप केसर का तिलक या कोई भी तिलक अपने फोरहेड पे लगा के निकलते हैं तो आपको किसी की भी बुरी नज़र नहीं लग सकती है और वो आपके अंदर नहीं जा सकती, आपको हार्म नहीं कर सकती। तभी आप देखेंगे कि पहले के राजा महाराजा या जो भी लोग साधारण वर्ग के भी लोग थे वो भी एक टीका लगाते थे।
राइट। अब मेरा एक क्वेश्चन और था Black magic को लेकर के। Black magic एक्चुअल होता क्या है, कैसे काम करता है Black magic? ऐसा भी कहा जाता है कि लोगों की जान तक ले लेते हैं Black magic के थ्रू।
अगर मैं Black magic की बात करूं तो इत, इसका इतिहास भारत से भी ज़्यादा पुराना और कंट्रीज़ में है, ठीक है। अगर मैं भारत की बात करूं तो आज भी Black magic का एक सेंटर है, मयोंग वैली असम में है, आप चाहें तो उसे पढ़ सकते हैं। वहाँ पर कोई भी व्यक्ति गया तो उसे वो उनका फॉर्म ही चेंज कर देते हैं और ये कोई स्टोरी नहीं है। वहाँ के गवर्नमेंट ने भी उस पर एक्शन लिया था कि कोई भी अदर स्टेट के लोग उस गांव में नहीं जा सकते, ठीक है। तो ये Black magic होता तो है ही, बट होता कैसे है और इसके इसके रेमेडीज़ क्या है, ये लोग जानना चाहते हैं। देखिए, होता ऐसे है कि कभी भी आपको ना हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि आप कोई भी आपके घर से कोई कपड़ा है ना, आपके बाल या फिर आप ऐसी वस्तु जो बहुत यूज़ करते हैं घर से बाहर ना जाए, ठीक है। या फिर आप किसी को ऐसे दे नहीं जो भी आप यूज़ करते हैं, क्योंकि Black magic होते हैं आपके अपनी चीज़ों के थ्रू हैं। आपकी जो चीज़ होती है उसमें आपका ऑरा होता है और आपके ऑरा को नेगेटिव या पॉजिटिव करना, ये एक मैजिक कह लें या एक फॉर्म कह लें, ये एनर्जी को चेंज करना। आपका अगर कोई Black magic कर रहा है तो आपकी एनर्जी को लेकर उसे कन्वर्ट कर देता है नेगेटिव चीज़ों में, है ना। अगर आपका सोच बहुत पॉजिटिव है, वहाँ से वो स्टार्ट करता है नेगेटिविटी डालना। तो इस तरीके से बहुत सारी इसमें पद्धतियाँ होती हैं, बहुत लोग करते हैं, बट astrology में इसे थोड़ा सा हम अब अभी के संदर्भ में मैं कहूँगी तो बहुत कुछ कम लोग होते हैं जो विद्वान होते हैं और उन्हें रिमूव करना आता है या करना आता है, और 70% लोग जो है मार्केट में वो फेक हैं, तो इससे बच के भी रहना चाहिए।
सो मैम, जैसे आपने कहा कि अपने बाल या अपने कपड़े नहीं देने चाहिए, बट बहुत बार ऐसा क्या होता है ना, अभी एक ट्रेंड भी चल रहा कि नेकी की दीवार करके कुछ होती है जो अपने कपड़े ना वहाँ डालाते हैं ताकि कुछ कोई लोग पहन सकें, तो वहाँ से भी हमारे कपड़े कहीं भी जा सकते हैं, अगर कोई करने वाला होगा तो वहाँ से भी ले सकता है।
जी।
सो, इसका क्या सोल्यूशन रहेगा मैम?
देखिए, कपड़े हमेशा से अ, कभी भी अ, जब हमारी फैमिली होती थी और जॉइंट फैमिली होती थी तो क्या होता था, बड़े भाई का छोटा पहन लिया, छोटे भाई का वो पहन लिया, और बाद में वो क्या होता था कि खराब हो जाते थे तो पोछा और ये डस्टिंग के काम में आ जाते थे, तो कपड़े कभी वेस्ट ही नहीं होते थे।
Right.
अब ये जैसे नए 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 रूल्स और ट्रेंड्स बन रहे हैं तो हम इन सब चीज़ों में फंसते जा रहे हैं।
right.
पर होना यही चाहिए कि आप अपने घर के कपड़ों को घर में ही यूज़ करें, ठीक है। और ख़ास करके जो आपने बहुत ज़्यादा पहना हुआ है, किसी को भी गिफ्ट करना है, नए कपड़े को गिफ्ट करें। हाँ, लेकिन ये भी है कि अगर आपको पुराने कपड़े देने हैं तो अपने घर से ही रिलेटेड, आपके यहाँ कोई अ, मेड आती है, आपके यहाँ कोई ऐसे रेगुलर पेपर वाला आता है, दूध वाला आता है, तो आप उनकी फैमिली को दे दें।
ओके
हाँ, जिनको नहीं जानते हैं वहाँ तक ना पहुँचे, ये ज़्यादा अच्छा है।
okay.
और बालों की बात मैं कहूँगी कि हमारे शुरू से ऐसा था कि जब भी बाल गिरते थे, आप देखते होंगे कि मम्मी या दादी लोग ऐसे मोड़ के उसे जमा करते जाते थे और उसे एक बार जाके फ्लो कर देते थे।
यस,
तो क्योंकि बाल प्योर शनि का रूप होता है, है ना? और शनि से बहुत सारी चीज़ें खराब भी होती हैं, अच्छी भी होती हैं।
अच्छे भी
तो जिनके घर में आप देखोगे कि बाल बिखरा हुआ रहता है, वहाँ पर प्रॉस्पेरिटी आना कम हो जाता है।
काम हो जाता है।
जी, तो ये भी बहुत बड़ी इंडिकेशन है। अगर आप देखेंगे बाल बहुत टूट रहे हैं, बाल घर में बिखरा पड़ा है, झाड़ू में बहुत निकल रहा है, आपका शनि खराब हो रहा है।
हम्म राइट राइट।
जी।
मैम आपने ये भी कहा कि जो बाहर जो लोग करने वाले हैं black magic और जो सोल्यूशन देने वाले हैं, बाहर बहुत सारे लोग हैं, बट 75% लोग फेक हैं।
जी। जी हाँ, बिल्कुल।
बट आइडेंटिफाई हम कैसे कर सकते हैं कि सही कौन है गलत कौन है, क्योंकि लोग तो किसी के पास भी जा सकते हैं।
जी हाँ, और जाते ही हैं। देखिए, आइडेंटिफाई आप तभी कर सकते हैं जब आपके ग्रह भी अच्छे हैं। मैं Astrologer हूँ तो यही कहूँगी कि अगर आपके ग्रह अच्छे चल रहे हैं, आपकी दशा अच्छी चल रही है, तो आपको सामने गाइड करने वाला भी सही मिल जाता है। और अगर आप राहु में घूम रहे हैं <laughs> ज़रूरत इसीलिए पड़ती है क्योंकि वो गुरु ग्रह या कोई ऐसे आपके अच्छे ग्रह होते हैं, वो आपको बताते हैं कि भाई यहाँ जाओ और यहाँ तुम्हारा सॉल्यूशन होने वाला है और कमिंग टाइम अच्छा आने वाला है।
तो जब जब ये सब सही चल रहा होगा तो मैं वहाँ जाने की ज़रूरत ही क्यों होगी?
लेकिन अगर आपका राहु बहुत ही खराब बैठा हुआ है तो आप ऐसे चक्रों में बहुत ज़्यादा पड़ जाते हैं। खास करके राहु चंद्रमा वालों को मैं बोलूँगी कि कभी भी आप ऐसे सलाहकार के पास जाते हैं तो किसी बड़े के साथ जाइए, किसी अपने सीनियर के साथ जाइए जहां आपको लगता है कि हाँ उस पर आप ट्रस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो ट्रस्ट है वहां आप चीट चीटिंग ही मिलेगी आपको।
सो मैम आपने अपने करियर की शुरुआत कैसे की, कुछ बताएंगे प्लीज़?
हम्म। बिल्कुल। देखिए, मेरी करियर की शुरुआत बहुत बचपन से ही हो गई थी।
मेरे फैमिली में कुछ एस्ट्रोलॉजर्स थे और फैमिली फ्रेंड्स थे और कुछ ऐसे लोग थे जिनको स्पिरिचुअल साइंस में बहुत विश्वास था, वो लोग आते जाते थे। और मैंने सेवेंथ क्लास में कीरो का बुक पढ़ा था, palmistry का, और वहाँ से मुझे स्टार्ट हो गया था कि ये होता क्या है और मैं सबका हाथ देखती थी। और आप विश्वास नहीं करेंगे, एट नाइन्थ क्लास से मैंने जब प्रेडिक्शन करना स्टार्ट किया तो वो सही जाता था। फिर लोग मेरे पास आते थे हाथ दिखाने के लिए और मुझे समझ में नहीं आता था कि मैं ऐसे ही बोल रही हूँ तो मुझे कुछ पढ़ना भी चाहिए कि मैं ऐसे बोल रही हूँ और सही होता जा रहा है, क्योंकि कुछ चीज़ें पे मेरे कमांड बनते जा रहे थे और मुझे अच्छा लगने लगा था। पर ऐसे फैमिली से थे कि भाई पढ़ाई भी करना है, तो पढ़ाई के साथ साथ ये पैशन मेरा चलता रहा। और आफ्टर ट्वेल्थ मैंने astrology को प्रॉपर स्टार्ट किया अपने फैमिली Astrologer के साथ।
सो, कोई प्रॉपर कोर्स होता है?
जी हाँ, लेकिन जब मैंने स्टार्ट किया था तो मैं ऐसा नहीं था कि कोई कोर्स करती, क्योंकि मुझे तो भाई ग्रेजुएशन करना था, पीजी करना था, जॉब करना था।
राइट। सो जो पीजी या जॉब करने वाले होंगे वो इस कोर्स को नहीं कर सकते।
तो बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि मैंने भी तो किया ना। मैं साथ-साथ में अपने फैमिली Astrologer के टच में थी और मैंने ट्वेल्थ क्लास से, आप मानेंगे नहीं कि मेरे पास अगर आप जाओगे तो 20 से 25 साल पुराने जो मैंने लिख के दिए हुए हैं और हाथ से उस समय कुंडलियाँ बनती थी, उस समय सॉफ्टवेयर नहीं था और हाथ से कुंडलियाँ बनाकर मैं लोगों को देती थी।
ओके।
तो उस समय से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई और ये जर्नी मैं कहूँगी कि वो जर्नी एक रिसर्च के रूप में थी, क्योंकि जब स्कूल में थी तो palmistry किया, कॉलेज में आई, उसके बाद मैंने टीचर से लेके स्टूडेंट सभी की कुंडली देखी और मेरे पास इतने लोग हैं तो मतलब वो सारी चीज़ें बहुत ही एक्साइटिंग।
तो स्कूल में आप ये भी बता देते थे कौन टॉप आने वाला।
हाँ बिल्कुल, मतलब उस समय का मुझे लगता है जो क्वेश्चंस होते थे ये होते थे कि मैं घर कब बनाऊंगा और मेरी लव मैरिज होगी कि नहीं, मैक्सिमम क्वेश्चन ये होते थे।
ओके, आपने खुद अपना खुद का भी प्रेडिक्शन कर सकते हैं?
हाँ। हाँ, आप सबका प्रिडिक्शन कर सकते हैं।
आपने क्या था अपने अपने टाइम में अपने?
हाँ, क्योंकि जब मैंने astrology स्टार्ट की तो मेरे जो फैमिली Astrologer थे उन्होंने ही मुझे कहा था कि तुम्हें ये तो सीखना ही है और तुम बहुत अच्छा कर सकती हो।
ओके।
हालांकि पेरेंट्स वगैरह थोड़ा अगेंस्ट थे उस समय कि भाई पढ़ाई का टाइम है और ये क्या चीज़ में लगी है, लेकिन किया तो कर लिया। और कुछ ये देखिए, Astrologer हर कोई नहीं बन सकता।
ओके।
कोई ग्रह होते हैं, कुछ योग होते हैं। अगर आपकी कुंडली में भी चंद्रमा अच्छा है, बृहस्पति अच्छा है और बुध अच्छा है, तब आप astrology में आ सकते हैं। क्योंकि astrology है क्या, अगर एस्ट्रोनॉमी और astrology को देखें तो एस्ट्रोनॉमी है जहाँ पर हम नेटल को देखते हैं, मतलब जो स्काई मैप है उसको देखते हैं, डेली उनके मूवमेंट को देखते हैं। और astrology का मीन्स होता है कि हम उस मूवमेंट का हमारे अंदर जो इफेक्ट होता है उसे प्रिडिक्ट करते हैं। तो ये दोनों को कंबाइन करके जब देखें तो एक astrology साइंस के रूप में आता है।
साइंस के रूप में आई थिंक मैंने पढ़ा था there is no scientific support for astrology.
जी।
देखिए, अगर astrology में कोई साइंटिफिक सपोर्ट नहीं होता तो आज हम ग्रहण या राम मंदिर की जो बात कर रहे हैं कि राम मंदिर में ये मुहूर्त हमने निकाला और इस मुहूर्त को सबसे अच्छा माना जा रहा है, उसके पीछे रीजंस बहुत आए, तो ऐसा कुछ होता नहीं ना।
ओके ओके
आप सोचो कि हम भारत वर्ष में अगर इतना अभी राम मंदिर की चीज़ें हैं और वहाँ पर मुहूर्त को एस्ट्रोलॉजिकली निकाल रहे हैं, तो इसके पीछे कुछ तो साइंस है ना। कोई रूढ़िवादी को पकड़ के तो नहीं निकाल रहे हैं हम, क्योंकि सब एजुकेटेड हैं और पूरा विश्व देख रहा है।
हम्म हम्म, हम्म। आपका एक्यूरेसी रेट कितना होता था जब आप palmistry में थे स्टार्टिंग में बताते थे हर
देखिए, मुझे अ, अगर आप कहेंगे तो मुझे palmistry से ज़्यादा अच्छा astrology लगा, क्योंकि astrology एक प्योर साइंस है।
ओके
यहाँ पर हम कैलकुलेशन करते हैं ग्रहों के ट्रांजिट पे। अभी मैं और आप बैठे हैं तो भी ग्रह तो चल रहे हैं ना, और उसके हिसाब से हमारी बातें हो रही हैं, उनके हिसाब से हमारे मूड्स बन रहे हैं, मूड स्विंग हो रहे हैं, अच्छे हो रहे हैं, क्वेश्चन चेंज हो रहे हैं।
ओके
तो ये सब जो है ग्रहों के हिसाब से होता है।
राइट
तो जो हमारे ग्रह हैं उनके कारण हम हैं, और हमारे अंदर जो भी डेवलपमेंट आता है या हमारे अंदर जो भी थिंकिंग में चेंज आता है, जिसकी वजह से हमारा बहुत मेजर लाइफ में प्रॉब्लम आती है या हम बहुत अचीव करते हैं, वो सब हमारी थिंकिंग हमारे स्टार्स पे डिपेंड करते हैं।
परफेक्ट। मैम palmistry का थोड़ा कुछ ब्रीफ करेंगे, palmistry एक्चुअल होता क्या?
देखिए, palmistry palmistry में क्या होते हैं कि हमारे हाथों के रेखाओं के हिसाब से उसमें प्रिडिक्शन किया जाता है।
जीवन रेखा।
जी हाँ, बहुत सारी रेखाएं होती हैं, जीवन रेखाएं, लाइफ लाइन होती हैं, ब्रेन लाइन होती हैं, है ना, हार्ट लाइन होती हैं जो मेजर होते हैं। इसके अलावा डेस्टिनी लाइन होती हैं जो शनि रेखा कह, कहे जाते हैं, सन लाइन होती हैं जो आपकी पॉपुलैरिटी को बताते हैं आपके हाथ में, मरकरी लाइन होती है। तो होती तो नौ ग्रह ही हैं हमारे हाथ में।
ओके
मंगल मंगल होते हैं, मंगल का पर्वत होता है, सभी पर्वतें होती हैं, चक्राज होते हैं। तो एक जो हाथ होता है ये पूरी आपकी कुंडली ही बताता है।
सो मेरा क्वेश्चन मैम यहाँ पे ये है कि जो हम जो भी हमारी डेस्टिनी है, ऐसा बोलते हैं कि पहले से ही लिखी जाती है, राइट?
जी। हम्म।
सो क्या हम डेस्टिनी चेंज कर सकते हैं?
देखिए, डेस्टिनी को हाँ जी।
ये एक्चुअली मिथ भी है मैम, ये मिसकंसेप्शन भी है। लोगों को क्या लगता है कि astrology से जो भी आपका नसीब है ना, आप वो बदल सकते हो, आपके खुद के हाथ में होता।
हम्म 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 हम्म।
तो प्लीज़ क्लियर करेंगे आप इसको?
देखिए, जैसा अ, कहा गया है कि जैसा कर्म करोगे, गीता का एक सार है कि हम जैसा कर्म करते हैं और हम वैसे ही बनते जाते हैं ना, तो सब कुछ कर्म के आधार पे होता है।
राइट
Astrology उसे आपको गाइड करता है कि आपका मंगल खराब है तो आपको मेहनत करना चाहिए, आप आलस में रह जाओगे तो आप फिर लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं कर पाओगे।
ओके
तो astrology यहाँ आपको गाइड करता है, हर चीज़ में गाइड करता है कि देखो आपका डेस्टिनी का ये टाइम है, ये टाइम पीरियड है, अभी दो ही साल बचे हैं, मेहनत करना है तो कर लो, नहीं तो आप पीछे रह जाओगे।
बट मैम ये तो बहुत जनरल चीज़ नहीं है।
हाँ।
मेहनत तो देखो अगर कोई भी चीज़ होगी तो मेहनत बिना किए वो अचीव नहीं कर सकते, है ना?
लेकिन कुछ लोग आप देखो मेहनत नहीं कर रहे होते हैं, हम सब सामान्य लोग हैं ना, कुछ लोग मेहनत कर रहे होते हैं, कुछ लोग नहीं कर रहे होते हैं, सभी क्यों नहीं कर रहे होते?
हाँ। ओके। राइट।
ठीक है, सभी का प्लैनेट अच्छा नहीं हो रहा होता।
यस।
तो अब मान लो कुछ वर्ग जिनके प्लैनेट अच्छे हैं वो मेहनत कर रहे हैं और पहुंच रहे हैं, है ना। आप देखोगे मैक्सिमम astrology के बिलीवर्स जो बड़े बिजनेसमैन होते हैं, बड़े क्लास के रैंक के जो ऑफिसर्स होते हैं या फिर जो साइंटिस्ट होते हैं, बहुत सारे साइंटिस्ट भी जो होते हैं वो astrology मानते हैं, लेकिन साथ में उनका ये रहता है कि इसके पीछे लॉजिक है ना, लॉजिक मिसिंग है। तो वो लॉजिक का जो रिसर्च है वो हम जैसे कुछ लोग मिलके कर रहे हैं और शायद हमारे आगे के जनरेशन भी करे ताकि हम वहाँ तक पहुँच भी पाएँ।
सो आपके कहने का मतलब है कि जो लोग मेहनत कर रहे हैं वो तो डेस्टिनी पा रहे हैं, लेकिन जो लोग मेहनत करते करते उनको लगता है गिव अप कर देना चाहिए, जो गिव अप कर देते हैं उनके लिए व- मेहनत कर रहे हैं ताकि वो
हम्म। जो गिव अप, जी हाँ, नहीं, जो गिव अप कर देते हैं उनके लिए astrology है, क्योंकि वहां पर आपको एक उम्मीद दिखाई जाती है कि ये जो साल आ रहा है ये आपके लिए बहुत अच्छा है, और अगर आपके कोई ग्रह कमजोर भी हैं तो आप कोई जेम स्टोन पहनकर, कोई रेमेडी करके उसे अपने लाइफ में चेंज ला सकते हो।
हाँ राइट। हाँ। ओके।
तो बिल्कुल चेंज होता है, बिल्कुल चेंज होता है। ऐसा नहीं मानती हूँ मैं कि astrology से कुछ चेंज नहीं होता, क्योंकि मेरे पास तो इतने केसेस हैं और मैंने देखा है, और मैं कभी-कभी खुद ही सोचती हूँ कि मतलब कैसे होता है, I don't हाँ।
कोई कोई ऑकवर्ड केस आया आपके पास, कोई ऐसा वियर्ड के आपको भी लगा हो कि नहीं यार ये फनी वे में कोई आया हो, कुछ ऐसा केस?
हाँ। फनी वे में नहीं, हाँ, लेकिन देखिए अ, अ, क्योंकि हम ऐसे समाज में रहते हैं जहाँ पर कुछ लोग मानते हैं और कुछ लोग नहीं भी मानते हैं, तो बहुत लोग ऐसे आते हैं जो आपको पहले बोलते हैं कि आप मुझे अपने पहले मेरे पास्ट के बारे में बताइए और उसके बाद जो है मैं पूछूंगा, पहले मैं पहले मैं ये समझूंगा कि आपको कितना आता है, है ना।
नहीं मानते, राइट। टेस्ट करने के लिए, टेस्ट करने के लिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। कुछ लोग होते हैं ये पूछते हैं कि आप कितने साल का एक्सपीरियंस है, तो एक्सपीरियंस कभी सालों से नहीं आता, एक्सपीरियंस आता है कि आप कितना ज़्यादा उस पर फोकस्ड हैं और कितना ज़्यादा आप डेली, अगर आप डेली दस लोगों से भी मिल रहे हैं तो आप मतलब ये समझ सकते हैं कि दस लोगों की अलग-अलग परेशानियाँ, दस लोगों की अलग-अलग कुंडलियाँ। कभी-कभी ये भी होता है कि एक ही साल के चार पांच लोग आ जाते हैं और सेम प्रॉब्लम होती है, है ना।
Astrology एग्जैक्टली है क्या? अब पहले तो हम सबको ये बताएं, और आप कित, आपको कितना टाइम हो गया पूरा astrology के अंदर, कितने साल का एक्सपीरियंस हो गया?
देखिए astrology है जो हम स्टार्स देखते हैं, अगर आप खुले आसमान में देखेंगे तो आपको स्टार्स दिखते हैं, लेकिन अगर आप एक Astrologer या आपकी जिज्ञासा है तो आप देखेंगे कि जुपिटर भी आसमान में दिखता है और सैटर्न भी, जैसे चंद्रमा दिखता है। चंद्रमा और सूर्य को सभी पहचानते हैं, बाकी स्टार्स को कम लोग पहचानते हैं। तो जब चंद्रमा और सूर्य का हमारे अंदर इफेक्ट पड़ता है, है ना, अगर आप देखेंगे सूर्यमुखी जैसे फूल होती है और वो सूर्य के साथ साथ अपना चेंज करती है डायरेक्शन, है ना। वैसे ही अगर ज्वार भाटा की बात करें हम, तो ज्वार भाटा कब आता है भाई? जब फुल मून होता है। और जो मछलियाँ पकड़ते हैं उन्हें सावधान किया जाता है। तो ये जब चंद्रमा का इतना बड़ा इफेक्ट हमारे अर्थ पे पड़ रहा होता है ना, जहाँ पर सेवेंटी परसेंट वाटर है और वाटर पे पड़ रहा होता है, तो हमारे बॉडी के अंदर भी तो सेवेंटी परसेंट वाटर है, है ना?
राइट.
तो हमारे अंदर वाले वाटर पे क्यों नहीं पड़ेगा, ये बताओ, पड़ेगा ना? तो जैसे चंद्रमा का इफेक्ट हमारे अंदर पड़ता है, हमारे सोच पे पड़ता है, वैसे ही सभी प्लैनेट का इफेक्ट हमारे अलग-अलग पार्ट्स पे पड़ता है।
Hmm right.
जैसे हमारे अंदर पंच तत्व है, हम पंच तत्व से बने हैं और ये पंच तत्व से ही पूरी यूनिवर्स भी बनी है और ये जो एनर्जी एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं उनका ही संबंध होता है कि हमारी हर चीज़ उनसे जुड़ी होती है। एकदम से मैं आपके लिए अच्छा सोच रही हूँ, एकदम से बुरा सोचने लगती हूँ, एकदम से मैं मेहनत कर रही हूँ, एकदम से छोड़ देती हूँ, मैं गिर जाती हूँ, है ना? तो ये सारी चीज़ों का इफेक्ट जो है हमारे अंदर प्लैनेट्स की वजह से पड़ता है। तो astrology में हम करते क्या है ये मैं थोड़ा आपको बताना चाहूँगी। astrology में जब आपका बर्थ होता है या किसी का भी बर्थ होता है तो एक नेटल चार्ट बनाते हैं। वो एक मैप होता है, प्लैनेट्स का मैप होता है कि ये जो प्लैनेट्स थे सेवन प्लैनेट्स और दो राहु केतु होते हैं जो छाया ग्रह होते हैं, ठीक है, जिनका छाया पड़ता है अर्थ पे, बस उतना ही होता है, वो कोई पर्टिकुलर ग्रह नहीं होते, ठीक है। तो ये सेवन प्लैनेट्स किस किस डायरेक्शन में बैठे हैं और आपका जब बर्थ हुआ था तो उनकी एनर्जी आप पे कितनी ज़्यादा मिली आपको और कितनी कम मिली, उसके हिसाब से ये डिसाइड होता है कि कौन सा प्लैनेट आपका बहुत अच्छा है और कौन सा कम है। जैसे विटामिन्स की बात कर लें कि विटामिन बी ट्वेल्व बहुत ज़्यादा है और डी कम है, तो ऐसे ही अगर कोई प्लैनेट अर्थ से उस समय बहुत दूर था और जब आपका बर्थ हो रहा था तो उसका एनर्जी आपके अंदर ऑब्वियसली कम होगा।
ओके.
अगर अक्टूबर या सितंबर में किसी का बर्थ होता है तो तुला राशि का सूर्य होता है, तो सूर्य हमेशा अर्थ से तो दूर ही होता है, है ना? तो वहां पर क्योंकि वो दक्षिणायन हो जाता है और आफ्टर फोर्टीन जनवरी ये उत्तरायण होने लगता है, है ना?
Okay.
तो ऐसे ही ये अर्थ से दूर था तो सभी का अक्टूबर के बाद वाले जिनका बर्थ होता है उनका सूर्य विक होता है। तो सूर्य विक होने से हेल्थ में थोड़ी सी इश्यूज रहते हैं। तो हम कहते हैं कि भाई आप सूर्य को अर्घ डाला करें, क्योंकि जब आप अर्घ डालते हैं तो आप उसका मैक्सिमम एनर्जी ले सकते हैं, है ना? तो इसी तरीके से हर एक जो ग्रह होते हैं उनका जो बर्थ के टाइम पे प्लेसमेंट होता है, उस प्लेसमेंट को जो हम बनाते हैं वो होती है कुंडली, है ना? जन्म चक्र जिसे कहते हैं, वो बहुत तरह के बनते हैं। वेस्टर्न जो होते हैं वो पूरा सूर्य कुंडली बनाते हैं, लेकिन जो हमारा वैदिक astrology है उसमें हम चंद्र कुंडली बनाते हैं, क्योंकि चंद्रमा सवा दो दिन तक एक ही राशि में रहती है और ये सब, सबसे ज़्यादा सूक्ष्म जो प्रिडिक्शन है वो चंद्र कुंडली से किया जाता है। इसके भी आगे जब हम लग्न कुंडली बनाते हैं तो वो दो घंटे का एक टाइम होता है जब एक लग्न स्थिर होता है और उस समय आपका बर्थ होता है, उसके हिसाब से इसे बनाया जाता है। तो ये बहुत एक्यूरेट होती हैं।
ओके ओके जैसे आपने कहा कि जो अक्टूबर के अक्टूबर के बाद जो पैदा होते हैं उनका जो सूर्य होता है वो कमज़ोर, राइट, कमज़ोर होता।
जी। जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
क्या मतलब होता है कमज़ोर होना, मतलब क्या क्या फ़र्क पड़ते हैं उन बच्चों के ऊपर?
अब देखिए अ, मैं थोड़ा-सा आपको इस पे ये बताऊँगी कि अप्रैल में क्या होता है कि बहुत गर्मी होती है ना, गर्मी होती है ना, तो अप्रैल का जो सूर्य होता है हमारे चैती नवरात्रों से, हमारा जो कैलेंडर है वो सूर्य के हिसाब से है।
राइट।
तो जो हमारा चैती नवरात्रा होता है वो अप्रैल में होता है, उस समय सूर्य मेष राशि का होता है जो अर्थ के सबसे नज़दीक होता है और वहाँ से हमारा नए साल स्टार्ट होते हैं, है ना, 12 महीने का।
ओके। ओके, ठीक है।
तो जैसे जैसे ये सूर्य दूर जाता है और वो जाता है अक्टूबर के आसपास दूर चला जाता है अर्थ से, तो उस समय का सूर्य वीक हो जाता है और ठंड हो जाती है अर्थ में, है ना। तो जब भी अगर सूर्य कमजोर होता है किसी का, तो उसे क्या करना चाहिए? उसे जनरली ये करना चाहिए कि भाई सूर्य का तांबे, अ, तांबा जो होता है उसका मेटल होता है, तांबे के अ, गिलास में पानी पिएं, ठीक है, तांबा को ज़्यादा यूज़ करें।
ये स्पेशली उन लोगों के लिए जो अक्टूबर के बाद पैदा हुए हैं।
जी हाँ, अक्टूबर के समय पैदा हुए, ये जनरल है। अगर किसी का सूर्य खराब है, पीड़ित है, बहुत सारी चीज़ें और भी योग होते हैं तो उनके साथ भी एप्लीकेबल होता है।
हम्म।
बट हाँ, सूर्य के लिए अगर आप कोई रेमेडी करना चाहते हैं तो एक तांबा आप अपने शरीर में धारण करें और तांबे के ग्लास से पानी पिएं।
कॉपर।
सूर्य को, हाँ जी, कॉपर, हाँ जी, कॉपर जो होता है सूर्य का धातु होता है।
ओके।
और साथ में मॉर्निंग में उठें। अगर आप जल्दी नहीं उठते तो भी आपका सूर्य खराब होता है। तो आप सूर्य की एनर्जी लेने के लिए जल्दी उठें और साथ में सूर्य को अर्घ 8 बजे के पहले डालें।
ओके। अर्घ मतलब?
जो जल डालते हैं हम, जी हाँ, जब जल डालते हैं उसका भी बहुत बड़ा साइंस है उसके पीछे।
जल डालते हैं। हम्म।
अगर आप जल डालते रहेंगे, अगर आपका विटामिन डी लो है तो बहुत जल्दी वो आपका ठीक भी होने लगता है। ये बिल्कुल फैक्ट है, आप चाहें तो आजमा के देख सकते हैं।
परफेक्ट।
क्योंकि मॉर्निंग का जो टाइम होता है उस समय जो सूर्य में एनर्जी होता है, आप कहते भी हैं, डॉक्टर्स भी कहते हैं कि भाई थोड़ा सनलाइट में बैठिए, है ना।
यस यस।
तो ये इसीलिए हमारे परंपरा में ही था कि मॉर्निंग में उठना है, नहाना है और सूर्य को अर्घ डालना है।
हाँ, ओके, वंडरफुल वंडरफुल।
जी हाँ, तो ये बिल्कुल साइंस है, इसमें कुछ है ही नहीं मिथ्या।
Astrology में एग्जैक्टली वर्क किस किस चीज़ों पर करते हैं? लाइक अगर मुझे अपनी मैरिज के बारे में जानना है तो क्या क्या प्रोसेस होता है, किस तरह, कितना एक्यूरेट होता है?
देखिए, अगर आपका बर्थ टाइम एक्यूरेट है तो जो प्रिडिक्शन होते हैं मैरिज के बिल्कुल एक्यूरेट होते हैं। अगर आपका मैरिज का टाइम आपको जानना है, ठीक है, तो उसके हिसाब से आपके कुछ दशाएं होती हैं और जुपिटर का ट्रांजिट होता है, उसके हिसाब से हम मैरिज को प्रिडिक्ट करते हैं कि आपकी मैरिज होगी कब। लेकिन मैरिज कितनी सक्सेसफुल रहेगी वो भी आपकी कुंडली से पता चलता है। अगर आपकी कुंडली में कोई ऐसे दोष होते हैं, जैसे जनरली जो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आते हैं वो राहु और मंगल के कारण आते हैं। तो अगर मैच मेकिंग के समय लड़के का भी राहु अच्छा नहीं है और सामने वाली का भी, लड़की का भी अच्छा नहीं है, तो जनरली ऐसा होता है कि डिवोर्स होने के चांसेस होते हैं, रिलेशनशिप अच्छी नहीं चलती, मैरिज बहुत ख़राब चल रहा होता है और इससे बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ जाते हैं।
तो मैरिज में तो astrology बहुत ही हेल्प करता है। इवन हमारे पास सेवेंटी परसेंट केसेस मैरिज को लेकर ही आजकल आते हैं। मैरिज और रिलेशनशिप ये बहुत बड़ा इशू है।
सो मैम, जो astrology के अकॉर्डिंग जो भी प्रेडिक्ट किया जाता है या जो बताया जाता है कि आपकी शादी तब होगी, तो उसके अकॉर्डिंग क्या सारी शादियाँ सक्सेसफुल होती हैं? उसमें मतलब डिवोर्स वगैरह रिलेशनशिप ख़राब नहीं होती उसके अंदर? क्योंकि बहुत सारे केसेस मैंने भी स्टडी किए हैं, तो बहुत बार ऐसा हुआ है, बहुत बार ऐसा हुआ कि वो भी सक्सेसफुल नहीं रहे हैं मोस्ट ऑफ द टाइम.
देखिए, मैच मेकिंग के बाद भी जब डिवोर्स या कुछ हो जाता है तो जनरली हम ये कहते हैं हमने तो मिलवाया था और हुआ नहीं। लेकिन सिर्फ मैच मेकिंग एक पैरामीटर नहीं होता है कि आप देख लो कि 28 गुण मिल गए और 36 गुण मिल गए तो आप शादी कर दो।
टोटल कितने गुण मिलने चाहिए हैं?
देखिए, 36 गुण होते हैं और मिनिमम जो है आजकल मुझे लगता है कि 20 भी मिल जाए तो बहुत है, लेकिन उसके साथ साथ कोई मेजर दोष ना हो उस कुंडली में।
हम्म, अच्छा,
कुंडली इंडिविजुअल, जैसे एक गुण मिलना अलग बात होती है कि हमारा अ, साथ में कैसा है और वो सारी चीज़ें, आगे बच्चे होंगे कि नहीं, हमारा नेचर कैसा है, फैमिली के लिए हम कैसे रहेंगे, हमारे में प्यार रहेगा कि नहीं, ये सारी अलग चीज़ें होती हैं जो गुण मिलान में होती हैं।
दोष लाइक ठीक है। हम्म,
लेकिन अगर आपकी कुंडली में राहु का दोष है, शनि का दोष है, मंगल का दोष है, जनरली सिर्फ अगर मैं बोलूँ तो आजकल मांगलिक है कि नहीं ये मैच किया जाता है। <clears throat>
मांगलिक क्लियर करेंगे प्लीज।
मांगलिक, जैसे आपने सुना होगा कि मंगल, जैसे ऐश्वर्या राय का मंगल था तो उन्होंने पहले मंगल की पूजा की, उसके बाद शादी किया, ठीक है।
ओके। हम्म हम्म
तो ऐसे ही मांगलिक जो दोष होते हैं इसके मिलान करते हैं कि अगर लड़का लड़की दोनों मांगलिक हैं तो शादी अच्छी चलेगी। लेकिन आप सोचो कि मंगल के अलावा भी मुझे लगता है कि ऐसा कुछ होना चाहिए जहां हमें ये भी देखना चाहिए कि राहु का दोष तो नहीं है, शनि का दोष तो नहीं है। क्योंकि अगर राहु का दोष है, मांगलिक होने पे ये होता है कि हाँ लाइफ थ्रेटनिंग होती है या फिर हस्बैंड या वाइफ के फैमिलीज में नहीं बनते या आपस में नहीं बनते। लेकिन अगर राहु का कोई दोष है तो वो सीधा डिवोर्स तक जाता है।
ओके।
और इसके अलावा शनि का दोष है तो वहाँ सेपरेशंस हो जाते हैं, डिवोर्स नहीं हो पाता, सेपरेशन चलते रहते हैं काफ़ी लंबे समय तक। तो ये सारा चीज़ भी देखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि दोनों की कुंडली में तो ऐसा योग नहीं है।
एक, एक अगर मैं रेट की बात करूँ, सक्सेसफुल रेट की या एक्यूरेसी रेट की, कितना परसेंट होता होगा मैम?
देखिए, अगर मैरिज को जिस तरीके से मैंने बताया मैच मेकिंग करें, साथ में उनके इंडिविजुअल चार्ट्स के ग्रहों को देखकर मैच करें, एक में कोई चीज़ खराब है तो दूसरे में नहीं होना चाहिए। और बृहस्पति दोनों का अगर अच्छा है, नहीं तो एक भी पार्टनर का अच्छा है, ठीक है, और मैरिज वाले हाउस को सपोर्ट कर रहा है तो डिवोर्स नहीं होता है।
हम्म
और एक्यूरेसी का बात करूं तो मुझे लगता है कि इस तरीके से अगर हम देखें तो 80 टू 85% मैरिजेस को हम सेव कर सकते हैं।
ओके।
जी।
सो मैम, डिप्रेशन को लेकर के, क्योंकि सबसे ज़्यादा केसेस होते हैं और वो लोग अलग अलग तरह के लोगों से मिलने की कोशिश करते हैं कि मेरा डिप्रेशन कैसे कम हो, ख़त्म कैसे हो, तो लाइफ कोच के पास, astrology के पास भी जाते हैं, एस्ट्रोलॉजर्स के पास, तो कैसे astrology में कैसे वर्क करता है वो चीज़ कि हाँ डिप्रेशन जो पर्सन है वो ख़त्म हो जाएगी उसकी?
जी हाँ।
देखिए, डिप्रेशन की बात मैं करूँ तो डिप्रेशन होता क्यों है astrology में? Astrology में जो कॉम्बिनेशन होता है डिप्रेशन का, वो तीन कॉम्बिनेशंस होते हैं। एक जैसे मैंने बताया, चंद्रमा का हमारे दिमाग पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है, मन मस्तिष्क पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट हमारे चंद्रमा का होता है, और जहाँ मन डिस्टर्ब है तो दिमाग अपने आप ही डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है।
हम्म।
तो चंद्रमा अगर किसी की कुंडली में खराब है, नीच का बैठा है, ग्रहण में बैठा है, या शनि या राहु के साथ योग करके बैठा है, तो वहां पर डिप्रेशन हो सकता है। लेकिन अगर बुध भी खराब है, क्योंकि बुध हमें डायरेक्ट ब्रेन को इंडिकेट करता है, और साथ में बुध भी नीच का है, बुध खराब है, या फिर बुध की युति राहु के साथ है, ठीक है, तो आप डिप्रेशन में बहुत जल्दी चले जाते हो। दूसरा, तीसरा जो सबसे बड़ा फैक्टर है, आपका विल पावर कैसा है डिप्रेशन के लिए। तो हमारा जो विल पावर होता है वो मंगल से इंडिकेट होता है।
ओके।
अगर हमारा मंगल भी नीच का है और साथ में ये सारे योग हैं, तो वैसा बंदा तो बहुत जल्दी डिप्रेशन में चला जाता है और बहुत लंबे समय तक रहता है। लेकिन वो कितना जल्दी रिकवर कर जाएगा वो उसका मंगल बताता है। अगर उसका मंगल अच्छा है या उसकी कोई दशा अच्छी आने वाली है तो वो रिकवर भी कर जाता है। इसके साथ साथ क्या करना चाहिए रेमेडी, वो मैं आपको बताना चाहूँगी। जो भी अगर ऐसा फील होता है कि कोई डिप्रेशन में जा रहा है या जा चुका है, तो सबसे पहले तो उसके विल पावर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, मंगल को अच्छा करना चाहिए। मंगल को अच्छा करने के लिए आपने क्या करना चाहिए, जैसे हमारे घर में पहले भी था कि हर पूर्णिमा में पूजा होती थी और मौली हम पहनते थे, लाल कलर का धागा जो होता है उसे मौली कहते हैं, और वो हम हमारे घर में सभी पहनते थे, बच्चे से लेके बड़े तक, है ना।
बड़े।
और महीने में एक बार पूर्णिमा में एक कथा जरूर होती थी घर पे। तो ये सारी चीजों से मंगल अच्छा होता था। तो सबसे पहला है जो आप मंगल का एक लाल कपड़ा या फिर लाल कपड़ा ज्यादा पहने या फिर लाल रंग का मौली जो होता है उसे हाथ में बांधें। इसके साथ साथ लाल चीजों का जो लाल वस्तुएं होती हैं, कुछ भी फ्रूट्स है, फल है, उसे मंदिर में जाके दे के आना स्टार्ट करें। इसके साथ मंगल को अच्छा करने के लिए शहद खाना स्टार्ट करें। डेली सुबह उठे और खाली पेट में आपने शहद लेना है, तो इससे आपकी विल पावर थोड़ी सी स्ट्रांग होने लगेगी। और जो डिप्रेशन में है उनको सबसे पहले एक्सरसाइज स्टार्ट करना चाहिए। एक्सरसाइज जब आप वर्कआउट स्टार्ट करते हैं, आपके बॉडी का ब्लड फ्लो बनता है और ब्लड जो होता है वो मंगल होता है, है ना, आपके अंदर एनर्जी आने लगती है। लेकिन वो एनर्जी कैसे बिहेव करेगी, नेगेटिव या पॉजिटिव, है ना, उसको ठीक करने के लिए हमें बुध को अच्छा करना चाहिए। बुध को अच्छा करने के लिए क्या करना है आपने, नॉर्मल है, अगर घर में मूंग होते हैं, हरा मूंग को थोड़ा सा फुलाएं और चिड़ियों को दाना डाल दें सुबह में, इससे भी जो है बुध अच्छा होता है। साथ में आप हरे रंग का थोड़ा सा ध्यान रखें कि आपके आसपास या फिर कोई आप रुमाली हरा रखें या टी शर्ट हरा पहन लें, उससे थोड़ी सी पॉजिटिव एनर्जी आने लगती है। साथ साथ आपको चंद्रमा को अच्छा करने का जरूरत है, जो बहुत ही अच्छी रेमेडी है वो बताऊंगी आपको। महीने में एक दिन कोशिश करें कि आप गंगा में स्नान करें।
जी हाँ, गंगा में पूर्णिमा या अमावस्या के दिन अगर आप स्नान करते हैं तो आपका चंद्रमा बहुत अच्छा होता है। चंद्रमा हमारे मन का मालिक है और अगर astrology में बात करूँ तो नदियों को चंद्रमा का आधिपत्य दिया गया है, ठीक है, क्योंकि नदियाँ क्या होती हैं, बहती हैं, वैसे ही बहती हैं जैसी हमारी सोच बहती है, है ना। तो और हमारे अंदर का जो वाटर एलिमेंट है वो भी चंद्रमा ही है। तो जब आप ऐसे जगह पे जाते हो जहाँ पर वो शुद्ध हो जाती है, है ना, आप जाओ, आप डुबकी लगा कर देखो और बताओ कि आपका डिप्रेशन खत्म हुआ कि नहीं। आपको 24 घंटे के अंदर अंदर एक फीलिंग आने लगती है कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो इसी का महत्व है जो कुंभ में नहाते थे पहले, या आज भी है कि भाई कोई भी ग्रहण है या भी कोई भी ऐसी स्पेशल दिन आते हैं तो लोग कहते हैं गंगा स्नान करो, क्योंकि जब आपका मन शांत होता है तो आप सब कुछ कर सकते हो। और डिप्रेशन का सबसे अच्छा इलाज है गंगा स्नान करना, और ये सब साथ में आप करें।
जिसके बिजनेस नहीं चल रहे और बिजनेस में ग्रो करना चाहता, वो भी काफ़ी रीच आउट करता है एस्ट्रोलॉजर्स को, उनके बारे में या उनको क्या आप सजेशन देना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे, क्या रेमेडीज़ उनको करनी चाहिए?
देखिए, बिजनेस की अगर मैं बात करूँ तो बिजनेस होता है प्रॉपर शुक्र, जो सप्तम का लॉर्ड होता है astrology में, उससे बिजनेस को देखा जाता है। इसके साथ साथ बुध और शनि, ये आपका अपने काम को बताता है। अगर आपका ऐसा काम है जिसके आपके अंडर में कुछ लोग काम कर रहे होते हैं या आपका इंडिविजुअल कोई काम है, ठीक है, तो उसमें आपकी प्रोडक्टिविटी कैसी रहेगी, ये सब बुध और शुक्र और शनि के हाथ में होता है। इसके अलावा आपको ये देखना चाहिए कि आपके कौन से ग्रह अच्छे हैं और आपको वास्तु में कौन सा डायरेक्शन में बैठ के काम करना चाहिए। अगर आप सेल्स का काम कर रहे हैं तो आप कौन से डायरेक्शन में करें, और आपने फाइलिंग का कोई काम है तो आप कौन से डायरेक्शन में अपने फाइल्स को रखें, क्लाइंट के साथ किस तरह से फेस करके बैठे, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट होता है वास्तु में। आपके कार्ड्स पे आपके लोगो कैसे हैं, लोगो बंद तो नहीं है, लोगो ग्रो करने वाले हैं, लोगों में आपने डिज़ाइन कलर क्या रखा है, किसी के लिए मंगल अच्छा है तो किसी के लिए बुध अच्छा है। तो यहाँ आपको astrology की सपोर्ट भी लेनी पड़ेगी और साथ-साथ वास्तु को भी देखना पड़ेगा अगर आप बहुत ज़्यादा ग्रो करना चाहते हैं। इसके अलावा छोटी-छोटी रेमेडीज़ ये होती हैं कि अगर आपने कोई ऑफिस ले रखा है तो आपको नॉर्थ का फेसिंग जो हो वैसा ऑफिस लें ताकि साउथ में आप बैठे, है ना, आप साउथ में बैठे और नॉर्थ का आपका ओपन हो, है ना, वो वहाँ पर लें। और साथ-साथ बुध को अच्छा रखें। बुध को अच्छा रखने का मतलब ये है कि आपके जो भी ऑफिस एरिया है वहाँ पर आपको लाइट एनर्जीज रखनी है, बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है। जनरली राहु देखिए मुझे लगता है सेवेंटी परसेंट लोगों के लिए थोड़ा सा निगेटिव होता है अगर जो भी डाउनवर्ड जाते हैं, है ना, जो भी जिन्हें भी प्रॉब्लम आती है वो राहु के कारण आती है, या शनि बहुत अच्छा नहीं है तो वो कितना भी मेहनत कर रहे होते हैं उन्हें सक्सेस ही नहीं मिलता।
ओके,
तो सक्सेस करने के लिए भी आपको बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है कि आपके ग्रह क्या चल रहे हैं। अगर मान लो शनि का दशा चल रहा है और शनि ही अच्छा नहीं है तो आप कहाँ से ग्रो कर जाओगे।
राइट।
तो शनि के उपाय कीजिए, शनि के जेम्स पहनिए। लेकिन एक नॉर्मल सी चीज़ है कि कोई भी बिजनेसमैन है और उसका काम है बोलने वाला, सेल्स का काम है, या फिर कोई ऐसा काम है जहाँ पर आपको मार्केटिंग करनी पड़ती है या आपको क्लाइंट से बार बार मिलना पड़ता है, तो आप एमरल्ड पहन सकते हैं।
ओके, पन्ना।
पन्ना, पन्ना का रिंग हर बिजनेसमैन के लिए अच्छा रिजल्ट देता है।
I think जो सलमान खान पहनते हैं वो पन्ना ही है क्या?
वो फिरोजा है, उनका काम जो है वो शुक्र का काम है, लोगों को आकर्षित करना, तो वो शुक्र का होता है फिरोजा।
ओके, ब्लू कलर का जो, और पन्ना किस कलर?
जी हाँ, फिरोजा ब्लू कलर का होता है, ग्रीन कलर का होता है, पन्ना ग्रीन कलर का होता है।
ओके
जी, फिरोजा आप पहन सकते हैं जब भी आपको कोई ऐसे लगता है कि आप ऐसे इंडस्ट्री में हैं, जैसे आप लोगों का इंडस्ट्री है या और भी ऐसे इंडस्ट्री में है जहां आपको लगता है कि नेम फेम कमाना है, है ना, लोगों को अट्रैक्ट करना है, तो फिरोजा शुक्र के लिए होता है, तो आप उसे पहन।
ओके परफेक्ट। मैम एक फ़नी क्वेश्चन है, किसी ने पूछा कि अगर एस्ट्रोलॉजर्स इतने ही एक्यूरेट आंसर्स बताते हैं, इतनी ही एक्यूरेसी है उनके पास, तो स्टॉक में पैसा क्यों नहीं लगाते?
देखिए, स्टॉक में पैसा एस्ट्रोलॉजर्स लगाते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन स्टॉक में अगर आप Astrologer के पास आएंगे तो वो आपको भी देखकर बताएंगे कि आपको पैसा लगाना है कि नहीं। ठीक है, एस्ट्रोलॉजर्स के जो स्टार्स होते हैं वो astrology के लिए हो सकते हैं अच्छे हैं, कोई और बिजनेस के लिए अच्छे हो सकते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो स्टॉक के लिए भी अच्छे हों। तो अगर हंड्रेड परसेंट चार्ट्स आते हैं तो उसमें टेन या फिफ्टीन परसेंट ही लोग होते हैं जिनको स्टॉक में पैसे लगाने चाहिए, हर कोई तो नहीं लगा सकता उसमें। तो ऐसा नहीं है कि हम कोई रेमेडी करके बोलें कि आप स्टॉक में पैसे लगा लो, ठीक है, तो वो नहीं हो सकता। स्टॉक मार्केट के लिए कुछ चीज़ें होती हैं पर्टिकुलर जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, जैसे आपका बृहस्पति का ग्यारहवें हाउस जो लाभ स्थान होता है वहाँ दृष्टि होनी चाहिए, राहु का अच्छा होना चाहिए, बुध का आपके फिर से लाभ स्थान पे दृष्टि होनी चाहिए। इसके अलावा आपका मंगल अच्छा होना चाहिए कि कल के डेट में कभी ऊपर नीचे भी हुआ तो आप स्ट्रांग हैं, आपको मतलब हार्ट अटैक नहीं आ जाए।
राइट।
<laughs> तो बहुत सारे योग होते हैं जिन्हें देखना होता है।
वैसे ही एक बैटिंग ऐप है ना ड्रीम इलेवन, जिसमें प्लेयर सेलेक्ट करने होते हैं कि जो अच्छा परफॉर्म करेगा वो पर्सन उतना ही अर्न कर सकता है, जीत सकता है। कि एस्ट्रोलॉजर्स मतलब क्यों नहीं लगाते ड्रीम इलेवन, क्यों नहीं खेलते क्रिकेट, क्यों नहीं देखते वहाँ पे?
<laughs> देखिए, एस्ट्रोलॉजर्स को एक तो इतना टाइम नहीं होता कि ड्रीम इलेवन देखें और फिर अपना सट्टा लगाएं, क्योंकि वो दूसरे के ही प्रॉब्लम को सॉल्व करने में रहते हैं। और देखिए, ये सारी चीज़ें ना बहुत एक्यूरेट नहीं होती, क्योंकि हम जिनके बारे में जान रहे होते हैं, आप मेरे पास क्लाइंट बन के आए हैं तो आप मुझे सही अपना डिटेल्स देंगे कि मेरा बर्थ डेट ये है और मेरी टाइम ये है। लेकिन हम ऐसे लोगों पे, ऐसे लोगों की कुंडली देखें जिनका हमें डेट ऑफ बर्थ या टाइम एक्यूरेट नहीं पता है, सिर्फ गूगल के आधार पे हम उसे प्रिडिक्ट कर देते हैं कभी-कभी, तो यहाँ पर हमारा फॉल्ट हो जाता है और यहाँ पर गलतियाँ होती हैं।
राइट।
ठीक है, तो अगर कोई पर्टिकुलर इंसान आपके सामने बैठा और आप उसको जान रहे हो और उसकी पूरी डिटेल्स है आपके पास, तो वो एक-एक प्रिडिक्शन सही होती है, उसमें भी कोई आ, मतलब मिथ्या ही नहीं है।
हम्म, राइट।
जी।
Also ma'am basically अगर अर्निंग का पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए, अगर कोई अपना करियर बनाना चाहता है astrology में, सो एक अर्निंग का क्या सोर्स, और अर्निंग का सोर्स मुझे आप प्रोसेस बताएंगे कितनी हो सकती है और क्या प्रॉपर प्रोसेस होता है एक अर्निंग का?
जी जी जी। देखिए, इससे बेहतर अगर आप मुझसे ये पूछते कि astrology में करियर, सफल करियर कैसे बनाएं और अ, इसमें पहचान कैसे बनाएं। अगर आप हाँ, हाँ।
ठीक है, मेरा क्वेश्चन यही है कि सफल करियर कैसे बनाएं।
और देखिए, अगर आप इसमें पहचान बनाते हैं तो वो कहते हैं ना कि आप सक्सेसफुल हैं तो आपके पीछे पूरी दुनिया आ जाती है।
राइट।
तो यही है, अगर आपको नॉलेज है astrology का तो आप कुछ भी फीस रख सकते हैं अपना, है ना, और लोग अच्छा से देते हैं, प्रेम से देते हैं, और वहाँ पर आप किसी का भला भी कर रहे होते हैं। लेकिन अगर आप थोड़ा सा कोई ऐसा क्रैश कोर्स आजकल मार्केट में बहुत चल गया है कि आप तीन महीने का कोर्स करो और उसके बाद आप Astrologer बन जाओ, ठीक है, तो आप सोचो वो तीन महीने में आप ग्रहों और नक्षत्रों को तो याद ही नहीं कर पाते, आप astrology करने लगते हो और सामने किसका फ्यूचर खराब हो रहा है।
वाह। अच्छा, मार्केट में क्रैश कोर्स भी है?
जी हाँ, बिल्कुल क्रैश कोर्सेज हैं। आप देखेंगे जब भी ऑनलाइन आजकल फेसबुक और इंस्टाग्राम में देखेंगे ट्वेंटी फोर आवर्स में Astrologer बन जाओ, न्यूमरोलॉजिस्ट बन जाओ। तो क्या ऐसा संभव है जो बच्चा ए बी सी डी पढ़ने में एक साल लगा देता है और astrology इतना इतना कैसे लोग कर रहे हैं पता नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये सोचना चाहिए कि एक विज्ञान है और एक रिसर्च का विषय है। ऐसा विषय नहीं है कि कोई भी बैठ जाए, ये तपस्या है। Astrology एक दिन में नहीं आता, आप सीख भी जाएंगे तो भी आपको प्रैक्टिस करनी होती है।
मिनिमम कितना टाइम है?
और जब आप प्रैक्टिस करते हैं, आप दिन में दस से बीस पचास कुंडलियाँ देख रहे होते हैं, वो प्रैक्टिस होती है। और जब आप प्रैक्टिस में पूरी तरह से निपुण हो जाए, आपको लगता है कि हाँ ये मेरे पकड़ में है, तो आप एक पर्टिकुलर चीज़ ही देख सकते हो। बिजनेस को देख रहे हो तो बिजनेस को ही देख सकते हो। हर तरह के लाइफ की चीज़ों को देखने के लिए आपको रिसर्च में जाना पड़ेगा। जब आप एक ही तरह के सौ सौ लोगों से मिलते हो तब जाके वो चीज़ें आती हैं, है ना, क्योंकि हर जगह अलग अलग आप बुक्स पढ़ के तो नहीं हो सकते ना। अगर आप बुक्स पढ़ोगे तो उस काल की चीज़ें अलग लिखी थी, गज केसरी योग, उस समय हाथी होते थे तो गज केसरी योग था, अब तो भाई कार योग होना चाहिए, है ना। तो ये बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं, तो आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें समझनी पड़ती हैं। बट हाँ, अगर आप astrology को करियर बनाना चाहते हैं तो आप मिनिमम एक से दो साल का प्रैक्टिस जरूर करें प्रोफेशनल होने के लिए। और इसमें ग्रोथ भी बहुत अच्छा है, और आप अगर बहुत अच्छा काम करके समाज को दे रहे हैं कुछ, तो आपको कमी कुछ भी चीज़ की नहीं होगी।
Astrology कोई न्यू कॉन्सेप्ट नहीं है, काफ़ी टाइम से है। सो, अभी मॉडर्न एरा में कोई एडवांसमेंट हुआ है इसमें?
देखिए, astrology वेद के समय की है, है ना। अगर मैं कहूँ तो लिखा हुआ है कि वेदों की चक्षु ही astrology है। ज्योतिष को वेद की चक्षु यानी कि नेत्र माना गया है, है ना। तो ज्योतिष जहाँ पर ज्योति है, जहाँ पर हमें प्रकाश दिखता है, वो वो ईश्वर ज्योतिष है, है ना। तो ज्योतिष आज का विज्ञान नहीं है, बहुत प्राचीन विज्ञान है। अगर मैं बात करूं आज के तथ्यों की, तो आज तो ज्योतिष का टेन परसेंट भी नहीं है। अगर हम पुराने समय में जाएं तो पुराने समय में बहुत सारी चीज़ें होती थी, मौसम से लेकर हर कुछ का राज ज्योतिष होते थे। आप देख लो कि कहीं भी ऐसा पुराना आप पढ़ेंगे, वहाँ पर आपको एक राज ज्योतिष का पद होता था, है ना, जो राजा को बताता था कि आपने कब लड़ाई करनी है, आपने कब फसल लगवाना है, आपने क्या काम कब करना है, है ना। तो इस तरीके से बहुत पुरानी चीज़ है ज्योतिष, कोई नई कोई नई विद्या नहीं है।
आज जहाँ तक है तो आज अब इसमें क्योंकि हमारे पास बहुत सारे संसाधन नहीं बचे हैं, है ना? आ, कुछ जो थे वो वेस्टर्न कंट्रीज चले गए, यहाँ पर आ, उनके जो लोग हैं वो विश्वास नहीं करते, अंधविश्वास मानते हैं, पढ़ाई नहीं चल रही। आप देखो कोई भी यूनिवर्सिटी में अभी तक astrology का सब्जेक्ट नहीं स्टार्ट हुआ है, जबकि इसकी मांग हम कितने सालों से कर रहे हैं कि जब हम बड़ी बड़ी चीज़ों को, मुहूर्त को मानते हैं, हम हर चीज़ को मानते हैं astrology के हिसाब से, हर घर पे काम होता है और हम सनातनी हैं, तो हमें, मैं तो गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप इस पे भी ध्यान दें कि astrology एज अ सब्जेक्ट आपको यूनिवर्सिटीज़ में लाना चाहिए, ताकि हमें प्राउड फील हो कि हमारा इतना पुराना विज्ञान जो है, इतना पुराना शास्त्र है, उसकी पढ़ाई हो और ये लुप्त ना हो जाए। तो ये सबसे बड़ी चीज़ है कि आज जो लोग astrology में आना चाहते हैं उन्हें बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत संसाधन के बिना उन्हें रिसर्च करके उन चीज़ों को फिर से इकट्ठा करना पड़ेगा। देखिए, एडवांसमेंट की मैं बात करूँ तो बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं जो इस पे काम कर रहे हैं और बहुत सारे बुक्स लिखे जा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं और इसके साथ इसमें जो लॉजिक अभी नहीं है, जैसे अगर मैं बात करूँ तो आ, मुझ मेरी अभी डीआरडीओ के जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने ब्रह्मोस बनाया था, उनके साथ मेरी बात हुई थी इस मैटर पे। उन्होंने कहा astrology हम सब मानते हैं, लेकिन ये ब्लैक साइंस है, क्योंकि आ, उसके पीछे जो आ, एक पर्दा है उसे हटाने की ज़रूरत है। तो उस पर काम कौन करेगा? उस पर हम ही लोग तो काम करेंगे ना जो astrology कर रहे हैं, क्योंकि इस विज्ञान की ताकत हमें पता है, है ना। तो मैं सभी Astrologer से ये विनती करना चाहूँगी कि आप इस पे काम करें, कुछ नहीं तो कुछ रिसर्च करें, कुछ अच्छे शिष्य को ज़रूर बनाएं, ताकि ये जो हमारा इतना मेहनत है ये बेकार ना जाए और ये चलता रहे। और सरकार से भी निवेदन है कि भाई आप astrology को लाएं एज अ सब्जेक्ट, ताकि अच्छे अच्छे लोग इसमें आ सकें और इसकी महत्व बनी रहे।
Astrology और अंधविश्वास में ना बहुत थिन लाइन है।
बिल्कुल।
So what's your thought on this?
देखिए, astrology kya hai, ये ग्रहों के हिसाब से हमारे प्रिडिक्शंस है और गाइडेंस है। लेकिन अगर जब हम इसे बहुत उटपटांग चीज़ों में ले आते हैं, इस तरह से मैं कहूँगी कि करना है हमें कुछ कि हाँ शनि की रेमेडीज़ करनी है, तो आप प्रॉपर समझो कि वो रेमेडी है क्या और क्यों बताई जा रही है, उसके पीछे का साइंस क्या है। इसके अलावा अगर आप आग बंद करके कोई भी रेमेडी करने लगते हो कि ये जाके वो कर दो वो कर दो, बहुत सारी चीज़ें हैं देखो जिनका कोई कहीं भी लिखित प्रमाण नहीं है, बिना प्रमाण के आप कोई रेमेडीज़ करा रहे हैं और आप भी उसे मान के आग बंद करके चल रहे हैं, तो आपको समझना चाहिए कि यहाँ से अंधविश्वास स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि जब आप इस तरह की चीज़ों में चले जाते हैं तो एक के बजाय दस ऐसे ऐसे गलत चीज़ों में पड़ जाते हैं। तो हर कुछ का एक तथ्य है और साक्ष्य है, जो अगर आप astrology में जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे बुक्स हैं, रावण संहिता हो गए, या फिर हमारे वेदों में बहुत सारे ऋचाएँ हैं, श्लोक हैं जिसमें रेमेडीज़ छुपी हैं और उनके आधार पे हम कोई रेमेडीज़ बताते हैं क्योंकि उनके पीछे विज्ञान है। अगर वेदों में जाएं तो एक एक जो श्लोक है उसके पीछे एक मंत्र है और उसके पीछे उसकी ऊर्जा है, जिससे कैंसर जैसे बीमारियां भी ठीक हो जाते हैं, है ना। तो उसके पीछे साइंस है। कोई भी ऐसा नहीं है कि हम बिना तथ्य के आधार पे, बिना प्रमाण के आधार पे कोई भी रेमेडी या कोई भी श्लोक या कोई भी मंत्र और उसका जाप करवाएं, बिल्कुल नहीं होता। लेकिन अगर आप खुद में ही ऐसे सोच लो कि कुछ भी कर रहे हैं तो आपको भी जागरूक होना पड़ेगा। पहले तो आपको ये देखना चाहिए कि हाँ Astrologer मुझे सही बता रहा है या गलत बता रहा है और उसका प्रमाण क्या है। वो भी थोड़ा सा आजकल तो गूगल हर जगह पर है, तो आप देख सकते हैं। और आप, आपको खुद भी अवेयर होना पड़ता है। जैसे आप जाते हैं ना कभी स्कूल में या बच्चों के प्रति अवेयर होते हैं कि हाँ ठीक पढ़ाई है कि नहीं, तो वैसे ही अवेयर होना चाहिए। मैं तो यही लोगों को कहूँगी कि आँख बंद करके सभी जगह ना जाएं और उनकी एक्सपीरियंस को देखें, उनकी इमेज को देखें, वहाँ पहचानें, फिर आप जाएं।
मैम अभी क्या ना, बहुत सारे मोबाइल एप्लीकेशंस, बहुत सारे सॉफ्टवेयर वेबसाइट्स हैं जिनके थ्रू एस्ट्रोलॉज Astrologers काम करते हैं, बताते हैं, सारी चीज़ें प्रेडिक्ट करते हैं।
हाँ, ये
सो, ये मोबाइल एप्लीकेशन, सॉफ्टवेयर, वेबसाइट कितना सही है? रियल पर्सन से डायरेक्ट मिलना Astrologer से और एक सॉफ्टवेयर से डायरेक्ट प्रेडिक्शन लेना कितना सही है?
ठीक है, जैसा अभी आपका प्रश्न था तो मैं ये हमेशा कहूँगी कि जब भी आप astrology का कंसल्टेशन लेना चाहते हैं आपको खुद जाना चाहिए। प्राचीन काल में भी एक नियम था, जब भी ज्योतिषाचार्य के पास जाते थे तो आप फ्रूट कुछ भी लेकर जाते थे और उनसे, क्योंकि आप भविष्य के बारे में जानना चाहते हो, यहाँ कोई मजाक तो चल नहीं रही है कि आप दो रुपये डाले और एक Astrologer से बात कर लिए। अगर आप कोई भी ऐप में जाओगे तो मुझे कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन अभी ये ट्रेंड चल गया है, जो नहीं भी जानता है वो भी वहाँ पर प्रेडिक्शन कर रहा है। और ऐसे कितने एस्ट्रोलॉजर्स जो उसमें हैं वो हमारे पास आते भी हैं कि मुझे astrology सीखनी है, क्योंकि अब तो मैंने कंसल्टिंग करना स्टार्ट कर दिया है पर रेमेडीज़ नहीं आती मुझे। तो ऐसी भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मैं ये कहूँगी कि ऐप वगैरह से थोड़ा सावधान रहें और बहुत ज़्यादा विश्वास ना करें। और अगर आप सही में कोई मुसीबत में हैं तो Astrologer के पास जाएं और उनसे सलाह लें।
सो मैम जो लोग इंटरेस्टेड हैं astrology में और जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं और आपसे कनेक्ट करना चाहते हैं, तो कैसे कनेक्ट कर सकते हैं आपसे? प्लीज़ कुछ बताएंगे।
हाँ, देखिए, अगर कनेक्ट करना चाहते हैं कोई भी तो मेरे नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं। वेबसाइट है, वहाँ से जाके आप बुकिंग कर सकते हैं। दिल्ली में तीन चार ब्रांचेज़ हैं, चंडीगढ़ में भी ब्रांचेज़ हैं, आप चाहें तो एड्रेस लेके आप मिल सकते हैं।
I hope this video added some value in your life. अगर आपको कोई क्वेश्चन है, अगर आपको लगता है कि आपको कोई क्वेश्चन करना है, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन करें। वो क्वेश्चन हम मैम तक पहुंचाएंगे आपका, और जो भी उसका रहेगा सोल्यूशन वो आप तक पहुंचा देंगे। So don't forget to like, share and subscribe this channel.